पुलिस के मौक डिल के दवरान आतंकी बने पुलिस कर्मियों ने अल्ला हुँ अक्बर के नाम का नारा देकर एक विशिष धर्म को आतंकी दर्शाने की कोशिश चंद्रापुर पुलिस विभाग के ओर से 11 जन्वरी को की गई थी जिसके बाद मुस्लिम धर्म में पुलिस व और से किर्किरी के बाद आज शनिवार कुछंद्रापुर सिटी पुलिस ठाने में मुस्लिम समुदाय के धर्मगुरू के साथ पुलिस के आला अधिकारियों ने बैटक लेकर जाइद तोरफ और माफी मांगी है साथ ही पुलिस ने शान्ती बनाने की अपिल किये दिनांके 11 को जो जिला पुलिस द्वारा महाकाली मंदीर में मौगडिल ली गई उस दिल का पाट करके जो भी बरताव अमारे केमे से हुआ है अनिंटेंशनल इसके लिए विभाग सम्मंदित मुस्लिम समाच का समाच से माफी मांगता है जो भी हुआ अंजाले में हुआ है और इसकी पुनरा उरुति भविश्य में ना हो इसका जरूर हम दखल देंगे और हम सबसे अपील करना चाहेंगे सभी मुस्लिम भाईयों से कि इसको अलगतर से ना लेते हुए एक अनिंटेंशनली किया हुआ एक्ट समझ के इसको गूल जाए पुलिस विवाग अपने तरफ से कभी पार्शालिटी करता नहीं और ना फूल्चर में भी हम करेंगे कि हम आपको आस्वाशन करते हुआ पुलिस याने समाज का आयना सुरक्षा का दूसरा नाम बोले तो पुलिस पुलिस की कोई जाती नहीं होती और नाहीं कोई धर्म होता है पुलिस का एकी धर्म होता है वो है खाकी और एकी जात होती है सज्जनों की रक्षा सदरक्षना है खला निगरनाय वाली हमारी पुल किन्तु 11 जन्वरी को चंद्रापुर पुलिस विभात की ओर से मौक ड्रिल की रंगित ताली महाकाली मंदिर में की गई थी जिसकी जराभी भनक ना जंता को थी और ना ही पत्रकारों को इसी बीच महाकाली मंदिर में आतंकी गुसने की चर्चा शुरू हो गई इसी बीच कुछ आतंकीों के भेश में आये पुलिस कर्मियों ने हाथ में बंदुक लहराते हुए माकाली मंदिर इलाके में नारे तकबीर अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया उन्होंने मुस्लिम धंको आतंकी दर्चाने का प्रयास किया जिसके बाद कमांडो वर्दी में आये अन्य पुलिस कर्मियों ने आतंकीों को हिरासत में लिया था लेकिन पुलिस की यह पूरी कवायत में जो नाम इस्तेमाल किया गया जिससे मुस्लिम संबुदाय की भावनाय काफी आहत हुई ग्यारा जनवरी को पुलिस की ओर से मुस्लिम धर्म को आतंकी बोलने पर चंद्रापूर के अधिवक्ता संग काफी नाराज नजगा है वकिल संके जाविज शेक समेट, फराद बेग और अन्य अधिवक्ताओं ने लिखित में शिकायत जिल्ला पुलिस अधिक्षक के पास दर्ज कराई थी जिसके बाद मीडिया की सुर्किया बने पुलिस विभाग को काफी किरकिरी का सामना करना पड़ा तो वही मुस्लिम समाज में पुलिस विभाग की इस करनी से तनाव था जिसे देखते हुए आज पुलिस के आला अधिकारी ने जाहिर तोर पर माफी मांगी है साथ ही शान्ती की अपिल भी किये